नमस्कार दोस्तों, मैं SHAEINA SETH, कैसी आप दोस्तों? वीडियो के माध्यम से मेरी हर कोशिश कि आपकी जिंदगी बेहतर सुंदर माइंड ब्रेक माइंड ब्लास्टिंग ठा बन जाए जबरदस्त वाली। कैसे हो मेरे पांच लोगों? हैप्पी दिवाली अगेन, है कि नहीं? वैसे तो एक वीडियो आपने ऑलरेडी देख ली है। सुबह मैंने बरकत की पोटली बताई थी, उसमें इतना ज़बरदस्त चीज़ें बताई थी, जिन्होंने वो वीडियो नहीं देखी वो प्लीज़ देख लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। अब कुछ उपाय रह गए थे, मैं चाहती हूँ फटाफट से नोट डाउन कर लो, बड़े इजी इजी है, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं, बट प्लीज़ कर लेना, है ना। अब पहली चीज़, एक चीज़ मैंने ना वो बतानी रह गई थी, वो जो पोटली होगी, क्योंकि गुंजा के बीज भी बोले थे, गुंजा के बीज भी उस पोटली के अंदर आपने डाल देनी है। गुंजा के बीज क्योंकि इतने टाइम से हम अभिमंत्रित कर रहे हैं, वो जितना भी जो धन का आगमन होता है वो कहीं ना कहीं बढ़ाएगा, जिनके सर पे कर्जे हैं वो कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटीज़ खोलेगा, जिससे कर्जे कहीं ना कहीं समाप्त होते चले जाएंगे। अब एक चीज़ बता देती हूँ, आज दिवाली की रात को अगर एक छोटा सा जो चांदी की तार होती है, अगर तो सिक्का हो सके तो क्या कहने, अगर सिक्का नहीं है तो कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं पाशा लोगों, जो जो तार होती है उसको तुलसी जी में गाड़ देना। एक और चीज़ आपने करनी है बहुत ज़बरदस्ती, जिनके भी पत्री में शनि का प्रकोप है, जिनके भी विवाह में दिक्कत आ रही है, विवाह होने में दिक्कत आ रही है, विवाह टिकने में दिक्कत आ रही है, बीमारी पीछे नहीं छोड़ रही, जिनको भी शनि की साढ़े साती है, अच्छा खासा काम, स्टेबल काम था, पट करके ऐसी पटकी पड़ी के उठने का नाम नहीं ले रहे, एक साल तक, आज दिवाली से शुरू करोगे इसको, एक साल तक कंटिन्यूटी में करोगे, वो चीज़ क्या है, एक अखरोट ले लेना, उसको दो हिस्सों में तोड़ देना, उसके अंदर का जो नट होगा वो अपने साइड में रख देना, उसके अंदर काला सुरमा भर के अपने घर के गमले में या बाग बगीचा जो पास आसपास है उसको गाड़ना शुरू कर दो। एक साल तक करना है, आज शनिवार, अगला शनिवार, अगला शनिवार करते करते एक साल। समझ गए मेरी बात को? अगली जो चीज है जो बहुत जबरदस्त है वो ध्यान से सुनना। एक दीपक ले लेना, एक दीपक में पहले आटे का दीपक ले सकते हो, मिट्टी का भी दीपक ले सकते हो, इसमें कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं। अब इसके अंदर सरसों का तेल डालकर, अब इसके अंदर जो कलावा जो हम हाथ पे बांधते हैं पाशा लोगों, उसका कलावा बांध के, जिनको भी मंगल से रिलेटेड इश्यूज आ रही हैं, जिनको हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज आ रही हैं, जिनका पैसों का धन का आगमन नहीं हो पा रहा, बरकत नहीं हो पा रही, पा रही, ये अगर सारी चीज़ है, ये बहुत ज़बरदस्त सी चीज़ बताने जा रही हूँ। इसके अंदर कलावे की बाती बनाकर पीपल के पेड़ के नीचे आपको जगाना है और इसके साथ में ग्यारह बार किस चीज़ का मंत्र बोलोगे वो नोट डाउन करो। ओम महालक्ष्मी नमो नमः, ओम विष्णु प्रियाय नमो नमः, ओम धन प्रदाय नमो नमः, ओम विश्व जनन्याय नमो नमः।
इस चीज़ का आपने मंत्र करना है, साइड में आपको दिख गया होगा। इस चीज़ का आपने 11 बार वहाँ पर बैठकर या खड़े होकर जैसे भी, जैसे कंफर्टेबल लगे, बस करने वाले बनना। इस चीज़ को आपने वहाँ पर करना है और इसको इसके बाद में हर एक साल एक साल हर शनिवार को कंटिन्यूटी में करते हो, जितना भी धन का आगमन नहीं हो पा रहा, फिजूल खर्चों में जा रहा है, बीमारियों पे जा रहा है, धन आता है, रुकता नहीं, टिकता नहीं, बरकत नहीं हो पाती, तब देखो तो सही कैसे कमाल धमाल होता है, देखो तो सही, कमेंट्स देख लो, हवा में बातें तो SHAEINA SETH करती नहीं, एक बार जो ट्रस्ट करके करते हो, इतनी बात मानते हो, ये भी मान लो, सीधी बात है। अच्छा एक और चीज़ आपको बता देती हूँ, जिनके भी पत्री में कहीं ना कहीं कहते हैं राहु का भी प्रकोप बहुत ज़्यादा है, राहु भटका रहा है, स्टेबिलिटी नहीं देने देना दे रहा, घर पे झगड़े कलेश बढ़ाया जा रहा है, जिनकी राहु की दशा चल रही है, केतु की दशा की चल रही है, शनि की दशा चल रही है, या धन का अगेन धन का आगमन नहीं हो पा रहा, झगड़े कलेश, जैसे अभी तो एक साथ में हम बैठे हैं, पट करके कुछ हो गया कि झगड़े कलेश बढ़ गए, अगर ये ये स्थिति आपके पास साथ में है तो अब हम क्या करेंगे, उस चीज़ को नोट डाउन करो। एक नारियल, अच्छा जिनको भी नज़र बहुत ज़्यादा जल्दी लग जाती है वो भी सुन लो, ये जो दिवाली का टाइम है वो वैसे ही आपको पता है तंत्र मंत्र वो सब चलते हैं। देखो जो रूहानी चीज़ होती है, जो कहते हैं ना वाइट चीज़ होती है, वो तो बहुत पाक चीज़, जो हम ये सारी चीज़ें कर रहे हैं बहुत पाक चीज़ है, बट जब ये जो पढ़ाई होती है जब वो उल्टी कर दी जाए तो उसको काला जादू, उसको काला तंत्र कह दिया जाता है। समझे मेरी बात को? तो अब हमने, क्योंकि एक चीज़ मैं बता देती हूँ, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, जब तंत्र, मैंने जैसे बोला मैं चौदह साल की थी जब मैंने तांत्रिक विद्या प्राप्त की थी, ये नहीं कि कोई शौक चढ़ा था, my father from king to a beggar we seen that time, जब कहते हैं ना बिजली पानी सब कुछ कट गया था, सब कुछ, बहुत ऐसी चीज़ है, एक कभी बताऊँगी आपको, है ना। तो जब ये चीज़ें हम विधि सीखती है ना तो सबसे पहले ये सिखाया जाता है कि इसको ऐसे मत करना, ये एक इंसान को उल्टा कर देगा। तो जब एक इंसान सीखता है कुछ तो पहले ये बता दिया जाता है इसको ये गलती मत कर देना, इससे उल्टा हो जाएगा, तो लोग उल्टा ज़रूर कर देते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, अब हमने एक नारियल ले लेना है, सूखा नारियल ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसको अपने सर से सात बार घुमा देना है, इसको दो हिस्सों में तोड़ देना है। अब इसके अंदर सात अनाज पीस कर मिश्री का जो बूरा होता है वो मतलब कहते हैं ना उसके अंदर नारियल के अंदर डाल देना, उसको उसी से जैसे कहते हैं ना कोई भी गड्ढा हो, पीपल के पेड़ के नीचे होना चाहिए, उसको उसी से जो उसका जो ढक्कन होगा, ढक्कन को उसको साइड में रख देना, उसको बंद मत करना, क्योंकि हम चाहते हैं कि जो चींटियाँ होती है वो सब होती है वो मुंह लगाए, समझे मेरी बात को। इस चीज़ को आपने अपना पेड़ के नीचे, पीपल के पेड़ के नीचे, जो बाहर के लोग हैं कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है, आप कहीं पर भी सुनसान जगह जाकर भी कर सकते हो, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं। इसको आपने गाड़ देना है।
शनि की हो, जिनको भी पितृदोष हो, ये सारी जो चीज़ें, ये पितृदोष में भी ज़बरदस्त महा उपाय हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। अच्छा, जूते, काले जूते, काले कंबल, काली उड़द की दाल, ये जो चीज़ है ये ज़रूर लोहे के बर्तन में काली उड़द या काला जामुन अगर आप किसी ज़रूरतमंद को आज रात को देने जाते हो, पितृदोष कहीं ना कहीं शांत होता है। समाप्त तो कुछ नहीं होता, समाप्त तो ऊपर वाला चाहे तो समाप्त तो सब कुछ ही हो जाएगा, लेकिन ये कहीं ना कहीं शांत होता चला जाएगा। बट हर शनिवार इस चीज़ को कर लेना पाशा लोगों, है कि नहीं? प्लीज़ कर लेना, प्लीज़ प्लीज़। ठीक है पाशा लोगों, मैं जाता फिर लौट के आता। जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, अच्छा वास्तु की क्लासेस, टैरो रीडिंग की क्लासेस, मैग्नीफाइड हीलर, मैं फिर बोलूंगी हीलिंग सीखो, चक्रास को हील करो, पास्ट लाइफ को कट करो, यहां से सीखो, कहीं और से सीखो, हील करो अपने, बी अ हीलर। ए पाखंड की दुकानों में इधर उधर भटकते रहते हैं लोग, ये लाख की पूजा, डेढ़ लाख, दो लाख की पूजा, काय को? जब हीलिंग सीखोगे, अपने चक्रास को हील करोगे, तब पता चलेगा मैं क्यों इतना बोलती थी हर वीडियो में। हालांकि मेरे को कितने डिसलाइक भी आ जाते हैं इस चक्कर में, दुश्मनी पैदा हो रही है कि नहीं? ठीक है माशा लोगों, मैं जाते लौट के आता है। चैनल सब्सक्राइब करो, दिल मत तोड़ो, वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, इसलिए करो सबकी जिंदगी ठा हो जाए। ओके then, bye bye, नमस्कार।